अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's Kitchen. आज आपके साथ मैं चॉकलेट ब्राउनी Cookies की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही मज़े की, बहुत ही डिलीशियस Cookies बनती हैं। सिंपल और आसान सी रेसिपी है और I hope आपको पसंद भी आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लेंगे 100 ग्राम dark chocolate. यहाँ पर मैंने चॉकलेट चिप्स लिए हैं, आप कोई भी dark chocolate ले सकते हैं। इसमें शामिल करेंगे 35 ग्राम अनसॉल्टेड butter. अब आप इनको दो तरीक़ों से मेल्ट कर सकते हैं, या तो माइक्रोवेव में मेल्ट कर लें या फिर जिस तरह से डबल बॉयलर में मेल्ट करते हैं। एक बाउल में गर्म पानी लें और उसमें ये चॉकलेट वाला बाउल रखें, चॉकलेट आहिस्ता आहिस्ता मेल्ट हो जाएगी। मैंने यहाँ पर इसको माइक्रोवेव में मेल्ट किया है। माइक्रोवेव में मेल्ट करते हुए आपको बहुत ही ध्यान से मेल्ट करना है। अगर थोड़ा सा भी टाइम ज़्यादा देंगे तो चॉकलेट जल भी सकती है, इसलिए बार बार थोड़ा थोड़ा 20-20 सेकंड का टाइम दें जब तक कि चॉकलेट अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। तो यहाँ पर आप देखें चॉकलेट और मक्खन दोनों बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो अभी इसको साइड पे रख देंगे और अब चलेंगे हम इसके अगले स्टेप की तरफ। यहाँ पर हम एक मिक्सिंग बाउल में लेंगे एक अंडा और इसमें शामिल करेंगे 1/4 कप चीनी। आप इसमें ब्राउन शुगर भी ऐड कर सकते हैं। 1/4 कप आप देखें मैंने भर के लिया है जो कि तकरीबन 65 ग्राम है। और साथ ही इसमें शामिल कर देंगे 2 चुटकी या 1/4 teaspoon नमक। अब इनको हम इलेक्ट्रिक बीटर से 2-3 मिनट तक बीट करेंगे। और ये स्टेप इन Cookies के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि Cookies के ऊपर जो क्रैक्स आएंगे वो अंडों को बीट करने की वजह से ही आएंगे। तो 2 से 3 मिनट तक बीट करने के बाद आप देखें अंडे थोड़े से फ्लफ़ी हो गए हैं और इनका कलर भी चेंज हो गया है। अब इसमें हम शामिल कर देंगे मेल्ट की हुई चॉकलेट और मक्खन और एक स्पैचुला की मदद से इस तरह से फोल्ड करते हुए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देखिए अंडों में चॉकलेट बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इनमें हम ड्राई INGREDIENTS ऐड करेंगे और इनको छान कर शामिल करेंगे। तो स्टेनर में डालेंगे 1/3 कप मैदा। आप देखिए 1/3 कप भर कर लिया है जो कि 50 ग्राम है। आधा चाय का चम्मच baking soda और 1 खाने का चम्मच cocoa powder शामिल करेंगे, छान लेंगे। अब इस तरह से रबड़ स्पैचुला की मदद से फोल्ड करते हुए इन्हें मिक्स करेंगे। तो बैटर यहाँ पर तैयार है, लेकिन अभी ये थोड़ा सा पतला है या रनी है, इसलिए हम इसको रेस्ट देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। कवर कर देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसको फ्रिज में रख देंगे। 10-15 मिनट के बाद आप देखें बैटर हमारा बिल्कुल सेट हो गया है। और Cookies बनाने के लिए 1 tablespoon वाले मेजरमेंट से बैटर को निकालेंगे ताकि एक ही साइज़ के Cookies तैयार हों। आप स्मॉल साइज़ के आइसक्रीम स्कूप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरह से एक बेकिंग ट्रे में butter पेपर लगाकर इन्हें रखते जाएंगे।
अब हाथ पर इस तरह से एक से दो ड्रॉप्स ऑयल के लगाएंगे और डो को इस तरह से राउंड शेप दे देंगे ताकि Cookies की शेप अच्छी आए। तो अब इन्हें हम बेक करेंगे प्री हीटेड अवन में 180 सेल्सियस पर 10 मिनट के लिए, लेकिन ओवर बेक बिल्कुल भी नहीं करेंगे वरना Cookies ड्राई हो जाएंगे। अब पहले Cookies को रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा होने देंगे, फिर इन्हें बेकिंग ट्रे में से निकाल लेंगे। बहुत ही मज़े की और बहुत ही टेस्टी Cookies बनती हैं। आई होप आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना और कमेंट्स करके भी ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ साथ अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।